नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूँ। तो पंचांग के अनुसार श्रावण मास में आने वाली पूर्णिमा तिथि को सावन पूर्णिमा या पूर्णिमा रक्षाबंधन कहते हैं। इसी दिन रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। साथ ही इसी दिन पवित्र नदियों में स्नान का दान पुण्य करने का भी बहुत महत्व है। बहनें इस दिन भाई की कलाई पर रंग बिरंगी राखी बांधती हैं और भाई भी उनको रक्षा का वचन देते हैं। ज्योतिष के अनुसार साल 2022 में सावन पूर्णिमा के दिन बेहद शुभ योग बनेंगे, जिस कारण इस तिथि का महत्व और भी अधिक होगा। आज हम आपको साल 2022 सावन पूर्णिमा शुभ योग, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और श्रावण पूर्णिमा पर किए जाने वाले कार्यों के बारे में बताएंगे। तो राखी पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त 2022 में क्या है? तो साल 2022 में रक्षाबंधन का पर्व 11 अगस्त गुरुवार के दिन मनाया जाएगा। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी 11 अगस्त प्रातःकाल दस बजकर अड़तीस मिनट पर और पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 12 अगस्त प्रातः सात बज के पाँच मिनट पर। भद्रा काल का समय होगा 11 अगस्त सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट यानी आठ बज के इक्यावन मिनट पर और प्रदोष काल राखी बांधने का शुभ मुहूर्त होगा 11 अगस्त रात्रि आठ बज के इक्यावन मिनट से नौ बजकर नौ बजे के लगभग लगभग रहेगा। तो सावन पूर्णिमा का शुभ योग इस साल सावन मास की पूर्णिमा और रक्षाबंधन 11 अगस्त को मनाया जाएगा। ज्योतिष के अनुसार इस बार सावन पूर्णिमा के दिन जहां एक और आयुष्मान योग तो वहीं रवि और सौभाग्य योग बनेगा। इसके अलावा 11 अगस्त को धनिष्ठा नक्षत्र के साथ शोभन योग का भी संयोग प्राप्त हो रहा है। शास्त्रों में सावन पूर्णिमा सावन मास का अंतिम दिन होता है, इसी दिन रक्षाबंधन भी मनाया जाता है। इसीलिए आज के दिन बहनों को भाइयों की कलाई पर रक्षा सूत्र या राखी बांधनी चाहिए। पूर्णिमा के दिन पितरों का तर्पण करना चाहिए, इससे उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही इस दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए और सावन पूर्णिमा के दिन शिव जी का रुद्राभिषेक करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। रात्रि में चंद्रोदय के बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। और अगर आपको सुख सौभाग्य के के लिए आपको क्या करना चाहिए तो श्रावण पूर्णिमा पर रक्षाबंधन मनाने की परंपरा है। इस दिन अपने इष्ट देव का पूजन कर भाइयों की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधना चाहिए। रक्षा पूर्णिमा राखी पूर्णिमा के दिन भगवान राखी पूर्णिमा के दिन भगवान शिव की भी पूजा की जाने से विशेष लाभ मिलते हैं। यदि आप इस दिन भगवान शिव का जलाभिषेक कर उन्हें बेलपत्र चढ़ाते हैं तो यह बहुत ही शुभ होता है। पूर्णिमा के दिन किसी पवित्र नदी में स्नान करने से भी बहुत फल मिलता है। श्रावण पूर्णिमा के दिन किसी जरूरतमंद ब्राह्मण को भोजन कराकर अपनी श्रद्धा के अनुसार उन्हें अपने घर से विदा करना चाहिए। इस दिन श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी का पूजन कर उन्हें रक्षा सूत्र अर्पित करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कलाओं में होता है, इसलिए यदि इस दिन चंद्रमा की पूजा करने से व्यक्ति को चंद्र दोष की मुक्ति मिलती है। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए कि श्रावण पूर्णिमा कब है, रक्षाबंधन कब है, किस समय में आपको राखी बांधनी है और किस समय में आपको राखी नहीं बांधनी है। ये थी खास जानकारी आपके लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन। हरे कृष्णा।